नवस्कार दोस्तों स्वागत है आपका स्टेडी हिंदी की यूरिप चैनल में देखिए 18 सिदंबर 2018 रेलवे ग्रूप डी का जो एक्जाम होए है उसके सभी सिप्ट के कोश्चन हम लेके आ गए हैं जिसमें कि आपको प्रतम सिप्ट दुती सिप्ट और तिती सिप्ट में ल महदी जी के दौरे और मुख्य मंद्री राजिपाल जो पूछ रहे हैं मुद्रा रेस राज्धानी वाला वीडियो प्रवाइड करा दिया तो अब ये वीडियो देखिए पूरा देखिएगा पूरा बहुत इंपॉर्टन में आपको दिखा दूँ देखिए मैंने देखि यहां से चार भी फस जा रहा है तो चार नंबर हुआ ना आपका ये चीज आपके दिवाब गरना चाहिए वीडियो कंप्लीट देखिएगा मैं पूरा क्योंकि आज का जो पर हुआ है तो बस मुझे एक लाइक क्या हो सकता है गाइस मुझे बस मोटिवेट करने के लिए ए और अच्छा लग रहा है कंटीनियू करने में पहला कोस्टन देखिए आप था मीना माता विमारी किसकी वज़े से होता है तो देखिए आप मरकरी की वज़े से होता है मीना वाता मुझे ठीक है दूसरा अभी फर्स स्रीट के कोस्टन के डिस्स कर रहे है ठीक है जार गंड के मुख्यमंत्री कौन है मैंने ये वीडियो प्रवाइड करा दिया सारा मुख्यमंत्री का रदुबर्दास आपको पता है राजयपाल कभी सारा मैंने प्रवाइड करा दिया आपको मुरादाबाद स्मार्ट सिटी किस राज्य में है तो भाई ये है उत्तर प्रदेश में ठ तो option तो मुझे नहीं पता चला लेकिन उत्तरा खंड के राज जी मुझे सबसे राज जाही दिया होगा तो यह पर उत्तरा खंड नहीं ताल उत्तरा खंड में है अब देखिए यह question पूछा था जो पौधे मरुस्थल में उगते हैं उन्हें क्या कहते हैं उनकों कहते हैं जी बता रहा हूं बागी सब तो जानते होंगे सबसे भारी दातु ठीक है यह question हमको पुछा था फर्स सीट में सबसे भारी दातु तो देखिए ओस्मियन जो कि सबसे भारी दातु यहां पे है अब यहां पर देखिए पुछा था भारत में रच्छा मंतरी कौन है भारत की डिफेंस मिनिस्टर निर्मला सिता नमाट ठीक है यह भी मैंने कबिनेट मंतर आलग एक ही वीडियो में पूरा खतम किया है इस वीडियो के पहले वाले वीडियो आप देख लीजेगा मैंनो इसमें बकायदे पूरा डिस्प्ले में ही लिखा हुआ क्या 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 अंदर आ लिजें यहां पर लेकिस्पिनर आफिस्पिनर तो यहां पर एक क्रिकेट यह पुछा था किस खेल से सम्बंदित है तो बहुत ही इजी-जी क्वेशन था बहुत टफ नहीं था ठीक है करेंड फिर साइंस दोनों मिक्स में ला रहा हुए आप तो यह क्रिकेटर है भाई भा इसको इसको जो की सांती का नोबिल प्रस कर दिया गया International Women's Day कब मना जाता है तो यह देखिए 8 मर्च को मना जाता है इंपोर्टेंट देज कभी मैंने प्रवाइट करा दिया जो जो मैंने बोला था वो सब प्रवाइट करा दिया अब आप जो बोलेंगो वह भी प्रवाइट करा दूँगा रास्टी वोटर्स डे ठीक है अब देखिए यह क्वेशन रिपीटेड है ठीक है दो तीन क्वेशन रिपीटेड थे तो इसलिए मैं करा है पूरा देख लीजिए आकल के में अगले वाले दिन में रिपीट होता है जबसे बड़ी हड़ी फीमर है सबसे बड़ी घड़ी मारसोःर की फिमर है पूछाता स्वास्था मंत्रा आले किस के हाथ में भारत के कौन है लिपारत के स्वास्तमंत्री है जे पी नडड़ा फिकह है कौन है जेपी नड़ा तो कैबिनेट मैंने पूरा खत्म कर दिया आपको उसमें आराम से मिल जागा है शारी चीजे आस्टिलिया के राजधानी पूची थी तो देश राजधानी मुद्रा और उनके दिखे मैं आपको बोला था कि मोदी जी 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 देश में गया है उसका देश का पूच रहा था नीदर लेंड का पूच था फ्रांस का है तो भाई जो गवर्नर है थे मतलब रधुराम राजम उनके द्वारा यह लिखी हुई पुच्तक है ठीक है यह देखिए अब भी देखिए जो रिजेंट में बुक ऑथर चल रहे है वही सारे कुछ आएगा अब दिखे ठारवा हमारा कुश्चन था संत्रे में कौन सा ए आपल का पूछी लिया है अब देखिए पेटियम पूछ लिया सेकंड सेट में तो विजय सेखर सर्मा विजय सेखर सर्मा इन पर बहुत बड़े स्कैम का भी वह लगा था वो जो गया सिलेंडर वाले कांड में आपको पता होगा सारा पैसा चला जा जा था उसी में ठीक है बूछ रहा है यहां पर बिग बॉस 11 कॉन होश्ट कर राया तो स्लमान खान इसको बेकिंग-सो डा का राता चांण शूत्र क्या है तो न ए ह filter होता है यहांपर इक कॉसशन नार की मान हो प है लए किसेट मता सिंपल यह चीज आपको पता है नीबू के रसका पीज मान बता दो भई नीबू के रसका पीज मान देखे 2.2 होता है एक किलोवाट में कितना एक किलोवाट बराबर आपका मान पुछाता तो 746 वाट होता है यहां पर यह कुस्छन था ऑक्सीजन का एस जो कि अटॉमिक अब आता है मनुस्य में कितने गुड़ सुत्र होते हैं मनुस्य में कितने पहले वाला आपको बता दिया था हां यह बता दिया था मनुस्य में कितने गुड़ सुत्र होते हैं तो तोल 33 जोड़ी जो की मनुस्य में गुड़ सुत्र पाय जाता है मतलब टोटल हमारा हो गया फॉलो करके मेरे दोरा बनाए के लबग सभी courses और lesson देख सकते हैं तो उसका link आपको नीचे मिल जाएगा देखिए आप पे road safety के लिए इनको बनाए गया किसको अक्षय कुमार के अपने खिलाडी कुमार इनको बोलते हैं अब दीचिए एकला कुच्चन था शरीर का तापकरम नियंतरित होता है तो राइड है सा इसका hypothalamus में घंजतरित होता है , अब एक कॉच्चन था कि da ही में किस प्रकार का अमल पाइजाता है , ठीक है दही में लक्टिक अमल पाइजाता है इंपोर्टेंन था तथा स्टेर ये सेकेंड सीट में अब आते हैं थर्ड सीट में सभी प्रावलम को देखते हैं कौन-कौन को से पूछे गया थे दिखें किस धातू को मिट्टी के तेल में रखा जाता है आपने बच्पन से अगर मैं वह पढ़ा है साइंस आपको पता होगा इसा बसे नार्मल सभी किताबों मे सोडियम को मिट्टी के तेल में रखते हैं कियोंकि काफिय ज़ॉलं सील पतारत हो तो सांथ करने के लिए अब इख़ें आपने भारी जल का रासाइनिक सूत्र हमें से पूछ लिया था तो रासाइनिक सूत्र जिखेंज मैंने 600 साइंस कोस्चन मुका बनाया है पूरा कवर क है आपके लिए ठीक है तो वहां से बहुत सारे कोशन बने हैं तो 600 साइंस कोशन है पूरा फिजिक्स क्रमेश्ट्री बायो स्मानाव शरीर वायो मंडल मतलब जितने भी पूछे जाते हैं साइस सारा कुछ आपको राशानिक नाम राशानिक सूत्र और इसका रहा सब कुछ मै है अगला कोशन था देखिए आनुवन सिक्ता के जनक कौन थे भाई तो ग्रेगर जान मंडल इसका राइट एंसर था ठीक है जो कि जैनेटिक्स के जनक पाने जाते हैं दूद में सरवाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तो कौन सा है जो हम रात में दूद पीते हैं वैसे बोलते हैं लोग कि बुद मिना चाहिए मैक्सिममम चीज आपको मिलता है लेकिन सरवाधिक मातरा में वापे कैल्सियम मिलता है ठीक है नेक्स चलते हैं अगला कोश्चन वाटर गैस किस किन-किन गैसों का मिस्रण है तो सी यो और एचे टू का यहापे मिस्रण है दलदली तो कौन सा गयस निकलता है यह अब आगे बड़ते हैं अंगूर में कौन अमल होता है थी嗎 अंगूर में कौन सामल होता है, तो टार्टरिक अंगूर में होता है, अब आगे देखते हैं, गोबर गैस में कौन सी, देखें, वही चीज फिर से पुछ लिया, कि गोबर गैस में कौन सी गैस निकलती है, फिर कौन सी गैस होती है, तो भाई, गोबर गैस में होती है, हमारी म लगता है ठीक है ट्यूब लाइट में कौन सी गैस भरी होती है जो तो देखें मर्क्यूरिक अक्साइड वह आरगन गैस यह दोनों जो कि ट्यूब लाइट में भरी होती है ठीक है अब यहाँ पर देखिए, पुछा था, मड़ी पूर के मुख मंतरी कौन है, तो बिरेन सिंग थे, मड़ी पूर के मुख मंतरी, ठीक है, इसका PDF जरू डाउनलोड कर लिजिएगा, टेलिग्राम पे, मैं नीचे लिंक दे दूँगा, वहाँ दाउनलोड कर लिजिएगा, 600 जो है, इसके अध्याच हमारे पधान मंतरी जी है, तो दिखे, सभी questions मैं आपको प्रोइड करा दिए, इसी तरह मैं कल के भी प्रोइड कराऊंगा, रिजिनिंग और मैंता कल कमबाइंड लाऊंगा, ठीक है, कमबाइंड मतलब मैं मतलब दो या तीनी वीडियो लाऊंगा, उतने में सारा लादूँगा, ऐसा नहीं कि दस-दस वीडियो में एक ही बार डालू, तो मैं कुछी चाहिए करता हूँ, कि maximum चीज़े अपने एक ही वीडियो में दूँ, जिसे कि आपको बहुत ज़्यादा help मिले, तो आपको क्या आपको पता है, वस मुझे एक लाइक कर आपको इसके पहले भी प्रोइड करा चुका हूँ, आने वाले समय भी प्रोइड कराता रहूंगा, थैंक्यू सो मच गाइस, थैंक्स वर रिचिंग इस वीडियो,